Hello, this is Disha Namdev, welcome to Initiation Classes. आज मैं आपके सामने State Bank of India का लेटेस्ट नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ। State Bank of India में टोटल 1226 पोस्ट हैं जिन पर भर्तियाँ होना है। पोस्ट नेम आप ध्यान रखें, सर्कल बेस्ड ऑफिसर्स की यहाँ पे भर्तियाँ होना है। रेगुलर वैकेंसीज की यदि हम बात करें तो 1100 वैकेंसी है, जबकि जो हमारे पास में वैकेंसीज है बैकलॉग वाली वो है 126। इस तरह से टोटल 1226 पोस्ट है जिन पर भर्तियाँ होना है। आप यहाँ पर सर्कल वाइज डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं, किस स्टेट में किस कैटेगरी के लिए कितनी सीट्स अवेलेबल हैं। ओके, आप इस चार्ट को देखकर समझ सकते हैं। अब आगे हम यहाँ पर बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की। तो यदि आपने ग्रेजुएशन कर रखा है इंडिया के किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें लोकल लैंग्वेज जो है स्टेट की उसका आपको नॉलेज होना चाहिए। Age Limit की यदि हम बात करें तो 21 से 30 साल के बीच में आपकी एज है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर as per rules age relaxation भी है। अपर Age Limit में किस प्रकार से छूट है आप यहाँ टेबल के थ्रू समझ सकते हैं। एससी या एसटी कैटेगरी के कैंडिडेट को अपर Age Limit में 5 साल का एज रिलैक्सेशन है, जबकि OBC के जो नॉन क्रीमी लेयर कैंडिडेट होंगे उन्हें 3 साल का अपर Age Limit में छूट है। पर्सन विद डिसेबिलिटीज में यदि एससी एसटी का पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो 15 साल की छूट, OBC का है तो 13 और General या इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का कैंडिडेट है तो फिर 10 साल की अपर Age Limit में छूट होगी। एक्स सर्विसमैन के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं 5 साल की अपर Age Limit में छूट है। ओके, आगे अब हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसीजर की। तो आपका पहले रिटन एग्जामिनेशन होगा जिसमें कि टोटल 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 120 मार्क्स के होंगे, 2 घंटे का टाइम ड्यूरेशन होगा। आप यहाँ देख सकते हैं सब्जेक्ट नेम इंग्लिश लैंग्वेज के 30 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 30 मार्क्स के होंगे। बैंकिंग नॉलेज के 40 क्वेश्चंस 40 मार्क्स के होंगे। General अवेयरनेस और इकोनॉमी के 30 क्वेश्चंस जो कि 30 मार्क्स के होंगे और कंप्यूटर एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि 20 मार्क्स के होंगे। इस तरह से टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 120 और मैक्सिमम मार्क्स भी 120 हैं। ओके, टाइम ड्यूरेशन भी यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग ध्यान रखें। ऑनलाइन आपका जो एग्जाम होगा उसमें जो टाइमिंग है हर सेक्शन के लिए सेपरेट है। Okay, written examination, screening test के बाद आपका इंटरव्यू होगा और फिर फाइनल सिलेक्शन होगा। ओके, एग्जामिनेशन सेंटर से रिलेटेड भी यहाँ पर इंफॉर्मेशन दी हुई है। आगे हम डिस्कस करेंगे कौन-कौन से एग्जामिनेशन सेंटर्स हो सकते हैं। आगे हम बात कर लेते हैं Application fee की। तो आप यहाँ पर देखेंगे एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए कोई एप्लीकेशन चार्ज यहाँ नहीं लगना है, जबकि General, OBC और इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन के लिए सात सौ पचास रुपये एप्लीकेशन चार्ज है। ओके, डेट्स आप ध्यान रखें, 9 दिसंबर से फॉर्म फिल होने स्टार्ट हो चुके हैं और अप्लाई करने की लास्ट डेट 29 दिसंबर 2021 है। यहाँ पर गाइडलाइन दी हुई है किस तरह से आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है। आप लोग इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं टेलीग्राम चैनल के थ्रू। टेलीग्राम चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। ओके, कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर दी हुई है, आप लोग इसे रीड कर लें। मैं आपको सजेस्ट करूँगी अप्लाई करने से पहले नोटिफिकेशन को अच्छी तरह से रीड कर लें, उसके बाद ही अप्लाई करें। ओके, यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स आप देख सकते हैं, जो भी टेंटेटिव लिस्ट है वो यहाँ पर दी हुई है। ओके, तो यदि आप लोग इंटरेस्टेड हैं SBI को ज्वाइन करने के लिए तो अप्लाई कर सकते हैं। यदि इन्फॉर्मेशन यूज़फुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसे ही अपडेट बने रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर दें। Thank you.